पुलिस मौगे पर मौझूद आग का कारण अभी तक पता नहीं चला बाटुमा सिद प्राख्यात इंजिरिनिंग संस्थान में पढ़ने वाली 22 वर्शी शातरा ने संस्थान के कारियरत एक प्रोफेसर के खिलाख छेडशाड का मानवा दर्श कराया है बताया कि पेडिता को आरोपी प्रोफेसर किसी बहाने से अपने विभाग में बुलाया करता था अंदरवर्ड सर्गना दाउद इब्राहिन के भाई इकबाल कासकर को सीने में दर्थ की शिकायत के बाद सौमवार देर रात मुंबई की जेज़े अस्पताल में भरती कराया गया नेरन माजरन के बीच टॉइ ट्रेन का सफर और पिस उंदर नजारों से परिपूर न होगा किकि मधिया रेलवे ने इन ट्रेनों में पारदर्शी कोश लगाने का निरना लिया है इस सफर के दौरान बाहर नजारा कर सकेंगे शहर के लोगों को जल्दी गर्मी से निजात मिलने वाली है दक्षिन पशिम मौनसुन 6 जून तक मुंबई में दस्तक देगी इस बात की संभावना मौसम विभागने जताई है मौंबई के हाईकोट ने एक सिये स्टुजन के सजा को इस शर्थ पर माफ कर दिया कि वो अगले एक साल तक अच्छा वियोहार दिखाएगा और खुद को बहतर नागरी के रूप में साबित करेगा अपनी एक महिला क्लास्मेट का पीछा करने और उन्हें डराने धमकाने के आरोप में तीन साल के सजा सुनाई थी जेश के अर्थिक राजदानी मौंबई में रेलिंग ओफ रेलिंग रोरो शुरू होने में अरब सागर के लहर और मौनसून रोडा बन कर खड़े है सिवा शुरू करने के लिए एक जहास का आयात किया जाना है जहास मौंबई पहुचते ही या सिवा मौनसून में शुरू कर दी जाएगी इस सिवा के शुरू होते ही मौंबई से मांड़वा जाने में अभी तक 4 घंडे का समय लगता था वह घटकर 40 मिनट हो जाएगा तोपिक एप एरहाउस उंचास पचपन चकला स्रीट पटेल मैंशन में लगी आग आग पर काबू पालिया गया है कोई हतात नहीं सद्रपती सिवाजी टर्मिनस CST रेलवे याड में खड़ी ट्रेन में लगी भीशन आग कोई हधात नहीं सुपरस्टार रितिक रोशन फिलाल अपने फिल्म सुपर 30 की शूटिंग में व्यस्ता आनन कुमार पर बनी इस बायोपिक फिल्म में रितिक भिहारी टीचर बने है जो विधारतियों को IIT की तयारी कराते हैं फिल्म पहले नॉवंबर 2018 में रिलीज होने वाले थी लेकिन अब 25 जैनवरी 2019 तक टल चुकी है इंद्रो सल्मान खान अपनी दरिया दिली को लेकर जबज़स सुर्खियों में है उन्होंने बॉबी देवल के डूबते करियर को बचाया है वही उनके लुक को भी पूरी तरह बॉलिवूट रेडी कर दिया है खुद बॉबी देवल तो सल्मान खान को फरिष्टा मान चुके है उनका कहना है कि वो सर्मान ही है जिन्होंने मेरा करिया डूबने से बचा लिया वार्टेंबरिंग मामले में प्रतिबंद का सामना कर रहे औस्टरलियन क्रिकेटर डेविड वर्नर और केमरोन बैंक्रॉफ क्रिकेट जगत में वापसी के लिए तैयार है वेबसाइट ESPNCreekInfo.com के अनुसार इन दोनों क्रिकेटरों को जुलाई में एंटी स्ट्राइकर लीग में शामिल किया गया है क्रिकाफी मैं हूँ बनराज और शाखा नाई न्यू सेनल को आप लोग सब्स्राइब भी किजिए और लाइक भी किए झाल